तो फाइनली मतलब यहाँ पे कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं ना जो आप लोगों ने कभी सोची नहीं थी। तो यहाँ पे हो सकता है कि अब चार साल में आपको रोमन रेंस रेसलमेनिया में फाइनली WrestleMania 40 में अपनी चैंपियनशिप हारते हुए दिखाई दे जाएं। अब रोमन रेंस किस तरीके से अपनी चैंपियनशिप हारेंगे उसी के बारे में बात करने वाला हूँ। अब अगर आप ये मेरी वीडियोस में व्यूज़ देख के मेरे चैनल को अगर जज करते हो ना, तो एक साल मेरे पुराने वीडियोस देख लेना, बीस से पच्चीस हज़ार व्यूज़ मेरे हर वीडियोस में आया करते थे। जॉब के कारण से मैंने वीडियो डालना छोड़ दिया और पाँच महीने के बाद मेरा चैनल डेड हो गया है। तो जो भी सात से आठ व्यूज़ जो आपको दिख रहे हैं तो आप व्यू से जज मत करिए, बस मेरे ओपिनियन सुनिए। अब देखिए ये वाला मैच मेरे को बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगता है और इस वाले मैच के बाद शायद तक डब्ल्यू डब्ल्यू में उस तरीके की वाइब्स नहीं आएगी देखने के लिए, क्योंकि मेरे को ऐसा लगता है कि देखो द रॉक यहाँ पे आ चुके हैं, रॉक अब यहाँ पे रोमन रेंस के जो कजिन हैं और यहाँ पे जो पूरी वाइब्स है ना, जो एकदम पीक में जो रोमन रेंस की कहानी है वो आज की डेट में चल रही है। अब देखो पहले ब्रॉक लेसनर ने यहाँ पे चैलेंज किया था रोमन रेंस को, फिर कोडी रोड्स तो पिछले साल से ही चैलेंज कर रहे हैं, अब इस साल भी कोडी रोड्स चैलेंज कर रहे हैं और इस साल तो कोडी रोड्स के पास बहुत ही ज़्यादा हाइप बनी है। मतलब देखो इतना ज़्यादा सपोर्ट है रॉक जैसा हॉलीवुड का सबसे बड़ा स्टार सामने खड़ा है और उसके बाद भी अगर यहाँ पे ऑडियंस कोडी रोड्स को सपोर्ट करती है तो यहाँ पे कहीं ना कहीं मेरे को ऐसा लगता है कि रॉक भी चाहते थे कि भाई मेरे को लोग ऐसे हील सुपरस्टार के हिसाब से देखें, मैं विंस मैकमैहन के जैसा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर बन गया हूँ तो क्यों ना मैं विंस मैकमैहन के जैसा हील सुपरस्टार भी बन जाऊँ और यहाँ पे लोग मेरे को उस तरीके से देखें और यहाँ पे लोग मेरे को हेट करें तो कोडी रोड्स को मैं बड़ा बनाना चाहता हूँ। तो यहाँ पे रॉक भी चाहते हैं कि भाई कोडी रोड्स ही जीतें, लेकिन अब किस तरीके से जीतेंगे उसी के बारे में बात करूँगा। नाइट टू का जो मेन इवेंट है Roman Reigns versus Cody Rhodes, उस मैच का ये वाला प्रिडिक्शन है और उस मैच का ये वाला प्रिडिक्शन आएगा नाइट वन से, मतलब एक दिन पहले जो आप मैच देखोगे Roman Reigns and the Rock versus Cody Rhodes और Seth Rollins का। अब यहाँ पे देखो रोमन रेंस और रॉक का जो मैच है ना Seth Rollins के साथ और कोडी रोड्स के साथ जो टैग वाला मैच है रेसलमेनिया नाइट वन में, तो वो वाला मैच बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा और उस वाले मैच से आपको पता लगेगा कि भाई सेकंड वाले नाइट टू में कौन जीतने वाला है। नाइट टू में मेरे को एक बात मैं हंड्रेड एंड टेन परसेंट आज की डेट में गारंटी देके बोलता हूँ कि कोडी रोड्स आपको नए यूनिवर्सल चैंपियन बनने को देखने को मिलेंगे। जो लोग रील्स वगैरह बनाते हैं थोड़ा सा अपने कैमरास वगैरह रेडी कर लेना, जैसे ही कोडी रोड्स जीतेगा ना तो ये वाला वीडियो डाल देना। तो यहाँ पे देखो खैर अगर रेसलिंग फैंस हो तो आपको हर जगह ये वाला वीडियो देखने को मिलेगा। चार साल के बाद रोमन रेंस अपनी चैंपियनशिप हारेंगे। अब मैं बताता हूँ किस तरीके से हारने वाले हैं, द रॉक के कारण से हारेंगे। अब यहाँ पे आप लोगों ने वाला सेगमेंट देखा होगा जहाँ पे रोमन रेंस ने कहा कि भाई मैं यहाँ का बॉस हूँ, चार साल से मैं यहाँ पे काम कर रहा हूँ और आप केवल एक दिन आके इस तरीके से आप अपनी अटेंशन ग्रैब नहीं कर सकते हो। तो रोमन रेंस ने मतलब बोला था कि एक्नॉलेज कर दो और रॉक ने ऐसा कर भी दिया। कितना अननेचुरल लग रहा था, मतलब रॉक अगर पूरे रेसलिंग करियर उनको आप देखो तो किसी के सामने वो झुके नहीं और यहाँ पे अपने कजिन के ही सामने उनको इज्जत देने के लिए सामने वो झुक गए और वहाँ पे उन्होंने बोला भी कि फैमिली के कारण से मैं ऐसा कर रहा हूँ।
तो मेरे को ऐसा लगता है कि भाई at the end of the day the Rock यहाँ पे रोमन रेंस को हरवा देंगे और यहाँ पे रॉक I believe भाई कोडी रोड्स की मदद कर देंगे। अब थोड़ा सा टैग मैच के बारे में बात करता हूँ। मेरा ऐसा मानना है कि भाई टैग वाले मैच में रोमन रेंस और रॉक मैच को जीत जाएंगे। अब देखो उसका एक रीज़न है, जब रोमन रेंस और रॉक ये वाला मैच जीतेंगे ना तो यहाँ पे रॉक ने पहले ही कहा था कि अगर ये वाला मैच हम जीत गए तो फिर कोडी रोड्स के साथ हम रेसलमेनिया में कुछ भी करेंगे। तो यहाँ पे सबको पता लग जाएगा कि भाई अब कोडी रोड्स के साथ कुछ भी होगा। और आप लोग देखते ही हो, आप लोग जानते भी हो कि किस तरीके से भाई रोमन रेंस मैच जीतते हैं अपना चीटिंग के कारण से, तो बहुत ज़्यादा चीटिंग करते हैं। तो यहाँ पे अब जब मैच चल रहा होगा नाइट टू वाला, रोमन रेंस और कोडी रोड्स का जो वन ऑन वन मैच चल रहा होगा, नाइट टू वाला जो मैच चल रहा होगा, तो वहाँ पे भाई अब यहाँ पे रॉक भी आ जाएंगे, सोलो सिको आएंगे, पूरी ब्लड लाइन भी आ जाएगी। तो यहाँ से आपको जानने को मिलेगा। आप लोग सोचोगे कि चलो ठीक है भाई चीटिंग हो गई, फिर से अब कोडी रोड्स हार जाएंगे। और उसी टाइम पे आपको देखने को मिलेगा कि भाई रॉक ने तो भाई कोडी रोड्स की मदद करने की ठान ली है, रॉक यहाँ पे रॉक बॉटम मार देंगे रोमन रेंस को। तो यहाँ पे प्योर सिनेमा आपको देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे देखो पॉल हेमन ने एक अपना स्टेटमेंट दिया था, उन्होंने कहा था कि हॉल ऑफ फेम जो उनको बनाने के लिए यहाँ पे ये लोग जो पोस्ट डाल रहे हैं, तो हॉल ऑफ फेम में यहाँ पे पॉल हेमन ने कहा था कि भाई मैं एक बड़े रेसलमेनिया मोमेंट्स में यहाँ पे मेन इवेंट में थोड़ा सा अपना भी मोमेंटम देना चाहता हूँ, तो हो सकता है कि यहाँ पे पॉल हेमन और रॉक मिलकर रोमन रेंस को धोखा दे दें। तो कुछ इस तरीके से भी आप देख सकते हो। तो यहाँ पे मैं बोलता हूँ कि भाई अगर नाइट वन में रॉक और रोमन रेंस मैच जीत गए, जो कि हंड्रेड एंड टेन परसेंट है जीतेंगे, तो यहाँ पे भाई रोमन रेंस कोडी रोड्स से हार जाएंगे, कोडी रोड्स की मदद करेंगे तो रॉक, तो इसी तरीके से हारेंगे। और फिर यहाँ पे आगे के मैच में आपको समर स्लैम में I believe Rock versus Roman Reigns भी देखने को मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पे अब जब कोडी रोड्स चैंपियन बन जाएंगे तो फिर भाई रॉक वर्सेस रोमन रेंस भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो समर स्लैम वाला मैच कार्ड भी एकदम परफेक्ट हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से वाला प्रेडिक्शन था। अब I hope अगर यहाँ तक आप लोगों ने वीडियो देख लिया तो भाई तुम लेजेंड हो। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद एंड have a nice day.